आज हम बात कर रहे हैं मंगल के राशि परिवर्तन को लेकर। मंगल अपने उच्चस्थ राशि यानी मकर की ओर बढ़ रहे हैं। मंगल का उच्च राशि पर जाना आप सबके लिए कुछ बेहद खास हो सकता है। कौन सी वो चार राशियां हैं जिनको विशेष लाभ मिलेगा, जिन पर रुचर पंच महापुरुष योग में से एक राजयोग उनको मिलने वाला है। और हम लगातार बारह राशियों पर चर्चा करेंगे, तो मेष से मीन राशि पर्यंत हम चर्चा करेंगे। फटाफट नए दर्शक हैं तो एक निवेदन भी रहेगा, अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि समय समय पर नई अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। राशियों के क्रम में बात कर लेते हैं मिथुन, कर्क और सिंह राशि की। देखिए, राशियों के क्रम में हमने मेष से लेकर के और मीन तक की चर्चा हम कर रहे हैं, लेकिन तीन राशियों पर हम चर्चा कर चुके हैं और बाकी राशियों पर अब हम चर्चा कर रहे हैं, जिसमें से मिथुन, कर्क और सिंह राशि, तीन राशियों पर हम इस कार्यक्रम में चर्चा करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम पहले मिथुन पर चर्चा करते हैं, देखते हैं कि मंगल की स्थिति यहां पर आपकी राशि पर क्या रहेगी। मिथुन राशि के लिए मंगल की जो स्थिति है वो अष्टम भाव पर रहेगी। अब बड़ी स्वाभाविक सी चीज है कि यहां पर अष्टम भाव में मंगल को उतना अच्छा नहीं माना जाता है। मंगल यहां पर कहीं ना कहीं मिथुन राशि के जातकों के लिए थोड़ा सा तनाव पैदा कर सकते हैं, हेल्थ इश्यूज भी यहां पर देखे जा सकते हैं। तो कुल मिलाकर मिथुन राशि के जातकों को थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी और कोई विशेष बड़े योग इस दशा काल में उनको मिल रहे हैं ऐसा यहाँ फिलहाल बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है। जबकि नौ, दस, ग्यारह, एकादश भाव में आपकी शनि की स्थिति यथावत है। आय को लेकर के फाइनेंशियली किसी प्रकार की कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं नजर आ रही है। मंगल की पूर्णतम दृष्टि को देखा जाए तो दो, तीन, चार, पांच, छह, सात आपके तृतीय भाव पर, सेकंड द्वितीय भाव पर, धन के भाव पर दृष्टि रहेगी। तो कुल मिलाकर धन का जो प्रभाव है वो तो आपके लिए अच्छा है, नौकरी पेशे को लेकर के अच्छा रहेगा। थोड़ा सा मैरिड लाइफ में भी डिस्टर्बेंस देखा जा सकता है, तो इसलिए दाम्पत्य जीवन और पारिवारिक स्थितियों को थोड़ा सा अनुकूल बना करके रखें, ये आपके लिए बेहतर होगा। कर्क राशि के लिए बहुत उत्तम संयोग है, क्योंकि आपके सेवंथ हाउस के अंदर मंगल की स्थिति बनी हुई है। एक बात थोड़ा सा यहां पर ध्यान देने की है, जिन लोगों को बीपी की दिक्कत है उन लोगों को थोड़ा सा, या हार्ट से संबंधित जिनकी प्रॉब्लम है उनको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। मंगल की उच्चस्थ दृष्टि जो है आपके आ, लगन पर पड़ेगी, लेकिन आपको यहाँ पर राजयोग का जो प्रभाव है वो आपको यहाँ पर नजर आता हुआ नजर आएगा। खासकर प्रॉपर्टी का काम करते हैं, कंस्ट्रक्शन का बिजनेस है, ट्रांसपोर्ट का है, तो इसमें बहुत अच्छे लाभ के संकेत यहाँ पर आपको दिखाई देंगे। मंगल यहाँ पर यथावत बना रहेगा। जो अनमैरिड लोग हैं, विवाह के लिए प्रस्तावित, कहीं ना कहीं विवाह के लिए रिश्ते आदि उनके जो हैं देखे जा रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा यहाँ पर ये हो सकता है कि अड़चन भी पैदा करे, तो वो उसके लिए तो बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति नहीं कही जा सकती है। बाकी अन्य चीज़ों के लिए मंगल यहाँ पर बहुत अच्छा रहेगा। हो सकता है कोई नई गाड़ी खरीदने का प्लान कर रहे थे तो आपको नई गाड़ी का संयोग मिल सकता है, प्रॉपर्टी आप खरीद सकते हैं। तो ये कर्क राशि के लिए एक उत्तम संयोग कहा जा सकता है। बहुत ही विशेष यहाँ पर इनको लाभ मिलेगा। नई जॉब आपको मिल सकती है, नया स्टार्टअप आप अपना शुरू कर सकते हैं, नया बिजनेस शुरू कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इन चीजों के लिए मंगल आपके लिए बहुत अच्छा है। तो कुल मिलाकर धमाकेदार एंट्री आपकी रहने वाली है। सिंह राशि की बात कर लेते हैं। देखिए सिंह राशि के जातकों के लिए आपका जो मंगल है ना वो छठे भाव पर रहेगा, गोचर करेगा। अब गोचर के मंगल जब छठे भाव पे आएंगे तो यहां पर कर्ज से निजात दिला सकते हैं, कर्ज से मुक्ति आपको मिल सकती है। छठा मंगल यहां पर खराब नहीं माना जाता है। कर्ज लेने से आपको बचना चाहिए। खर्चे तो आपके बढ़ेंगे, लेकिन स्वाभाविक चीज है अगर खर्च बढ़ रहा है तो इनकम हो रही है तभी खर्च ही बढ़ रहा है। तो खर्चों पर अनुकूल जो, जो है अनुकूल बनाने के लिए खर्चों को आपको इस बात का भी ध्यान देना है कि आपका जो मनी है उसको वेस्ट ना किया जाए, उसको कहीं ना कहीं इन्वेस्ट की नजर मद्देनजर रखते हुए आप उसको खर्च करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। तो इसकी जो दृष्टि है वो भाग्य को प्रभावित करेगी, यानी भाग्य आपका जो है इस समय साथ देगा। जो कहीं ना कहीं रुकावटें काम में पैदा हो रही थी, जो दिक्कतें काम में पैदा हो रही थी, उनको लेकर के भाग्य आपका साथ देगा। तो इस प्रकार से मंगल की दृष्टि यहाँ पर चौथी दृष्टि रहेगी, सातवीं दृष्टि यहाँ रहेगी, आठवीं दृष्टि आपके लगन पर रहेगी। तो कहीं ना कहीं ये जो हार्ट बीपी के पेशेंट हैं उनको थोड़ा सा सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अधिक दौड़ धूप जो है उससे थोड़ा सा बचना चाहिए। लेकिन हाँ, फिर भी परिश्रम बढ़ेगा और आपको परिश्रम का प्रतिफल भी यहाँ पर मिलता हुआ नजर आ रहा है। ग्यारह और नौ के दस, ग्यारह और बारह, ठीक है, सप्तम के अंदर आपका जो है शनि बैठ रहे हैं, तो थोड़ा सा दाम्पत्य जीवन पर आपका प्रभाव देखा जा सकता है, क्योंकि आपकी राशि से सप्तम पर शनि है। आपको कहीं ना कहीं छलावे की स्थिति हो सकती है, आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग देखी जा सकती है, उसके कारण से थोड़ा तनाव की स्थिति हो सकती है, तो इन पर थोड़ा सा आपको ध्यान देना चाहिए। करना क्या चाहिए उपाय की दृष्टि से देखा जाए तो सभी लोगों को इस समय, चाहे वो मिथुन राशि के जातक हों, कर्क के हों या सिंह के हों, तीनों के लिए हनुमान चालीसा नियमित आप पढ़ें और मंगलवार के दिन आप खासकर भगवान श्री हनुमान जी महाराज का आशीर्वाद आप जो है ग्रहण करें, जाकर के हनुमान मंदिर में जाएं, उनका दर्शन करें, उनको जो है चोला आप चढ़ाएं, तो ये बहुत अच्छा प्रसाद जो है आपके लिए हो सकता है। और आप बने रहें। फिलहाल आपने दीजिए इजाजत, धन्यवाद।